आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, दिया गया प्रश्न है, समान दी-ब्रोगली तरंगदैर्ध्य के लिए अल्फा कण एवं प्रोटॉन को त्वरित करने के लिए विद्युत विभव V अल्फा और वीपी का अनुपात ज्ञात करना है, ठीक है। तो हम लोग बात करें अगर वी वी ए और वी अल्फा और वी पी की तो तो जैसे कि अगर हम सबसे पहले बात करते हैं अल्फा कण के लिए तो अल्फा कणों की कुछ खास बात ये होती है कि अल्फा कण और प्रोटॉन कण है, ठीक है, ये प्रोटॉन कण है हमारे। तो अल्फा कण जो होते हैं इनका द्रव्यमान प्रोटॉन कणों के कणों के द्रव्यमान से चार गुना होता है, ठीक है। अगर हम लोग किसी प्रोटॉन कण की बात करें तो क्या होता है हमारे पास में प्रोटॉन कणों के कारण जो P है, हम जो हमारा एम पी कर देती हूँ मैं, वो कितना रहेगा, एम जो है मेरा वो एम पी के बराबर है, ठीक है। तो m is equal to M P और जो मेरा m है वो जो अल्फा वाला है तो m is equals to m alpha is equals to four M P, ठीक है, ये बात हमें पता है। और इसके बाद अगर मैं और आगे देखूँ तो क्या हो जाएगा मेरे पास में कि मान लीजिए क्या हो जाएगा कि जो अल्फा कण है उनके ऊपर कितना आवेश होता है मेरे पास में, प्लस दो चार्ज होता है, ठीक है, और प्रोटॉन पे प्लस चार्ज होता है। तो जो आवेश की मात्रा हो जाएगी वो कितनी जाएगी इसके ऊपर, Q बराबर इस हो जाएगा E one point six into ten to the power minus ninety into two, तो कितना हो जाएगा थ्री पॉइंट टू इंटू दस गुना दस, दस गुना तो दस की घात ऋण उन्नीस गुलाम, ठीक है। और हमारे पास में जो एम पी है उसकी कितनी हो जाएगी, Q बराबर इस हो जाएगा one point six into ten to the power minus ninety. अब हम लोग सॉल्व करते हैं किसके लिए, हमें P का मान जैसे हमें पता है कि जो P हो जाएगा किसके लिए, अल्फा कणों के लिए और P पी प्लस कणों के लिए। जो E है कैपिटल E वो क्या हो जाएगा किसके लिए, अल्फा कणों के लिए। अभी मैं अल्फा कणों के लिए सॉल्व कर रही हूँ एक साइड में, और एक साइड में करूंगी मैं P कणों के लिए, P प्लस कणों के लिए, ठीक है। तो अभी यहाँ पे E का वैल्यू कितना हो जाएगा, E हो जाएगा हमारा थ्री पॉइंट, हमें पता है कि E कितना होता है हमारा, E होता है ई वी एनर्जी, ठीक है। इसको समीकरण एक दे दिया, इसको मैं सॉल्व करूंगी three point two into ten to the power minus nineteen, और वी क्या है मेरा, वी अल्फा, ठीक है। समीकरण क्रमांक एक इसको दे देते हैं, ठीक है, ये समीकरण क्रमांक एक हो गया। अब मेरे पास में जो यहाँ पर ई हो जाएगा वो सेम है ई वी, और ई का मान कितना हो जाएगा one दस one point six into ten to the power minus nineteen, ठीक है। और इसको बोल लिख सकती हूँ मैं वी पी, या इसको आ, मैं साधारण ई वी ही लिखूँ तो ज़्यादा सही है। इसको समीकरण क्रमांक दो दे एक दे देती हूँ, हाँ दो दे देती हूँ, और इसको मैं इसी के फॉर्म में लिख देती हूँ, सॉरी, ठीक है। हमें पता है कि दुगना है, क्यू का क्यू कितना है, दुगना है किसका, इसका, तो हम इसको लिख देते हैं टू ई वी, ऐसा भी लिख सकते हैं। ये हो जाएगा अल्फा।
ठीक है? इसको समीकरण एक, इसको समीकरण क्रमांक दो। अब मुझे पता है कि जो वेग होता है मतलब one by two M V square E जो होता है, हमारा गतिज ऊर्जा होती है किसी की भी, क्योंकि प्रश्न में क्या दिया है कि समान डी ब्रॉगली तरंगदैर्ध्य के जो अल्फा कण को त्वरित करने के लिए जो विद्युत विभव है उसके लिए व्यर्थ जो जो गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी इसकी? वन बाय टू जो ई हो जाएगी ई के, वो कितनी हो जाएगी? वन बाय टू एम वी का स्क्वायर, ठीक है? तो इसको लिखने पे v बराबरी से, सॉरी, v बराबरी से one by two M V square, ये किसकी गतिज ऊर्जा है? सॉरी, ये ई है, ई बराबरी से one by two M V का स्क्वायर, ये किसकी गतिज ऊर्जा है? ये है अल्फा कणों की, और सेम इसके लिए भी क्या जाएगा? One by two M V का स्क्वायर। अब मुझे पता है एम कितना है मेरा पास में, फोर एम पी, तो मैं इसको लिख दूंगी फोर एम पी, वी क्या है मेरे पास में, वी अल्फा का वर्ग बटे में दो, ये हो जाएगा मेरे पास में अभी भी ई चल रहा है, और ये हो जाएगा मेरे पास में E equal to one by two M P का स्क्वायर। इक्वेशन क्रमांक तीन, इक्वेशन क्रमांक मतलब एक दो, इसको इसको दे देती हूँ मैं, इसको मान लेते हैं तीन, इसको मान लेते हैं चार, तीन, इसको मान लेते हैं चार, ठीक है। अभी यहीं पे यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं जो मेरी इक्वेशन क्रमांक एक थी, ठीक है, और दो से क्या हो जाएगा मेरे पास में टू ई वी अल्फा बराबर से कितना हो जाएगा four M P V alpha का स्क्वायर बाई टू, ठीक है। और सॉरी तो ये अल्फा नहीं होगा क्योंकि वेग तो यही है, ठीक है। अब क्या हो जाएगा मेरे पास में, वी स्क्वायर का वैल्यू निकालना है मुझे, तो क्या हो जाएगा मेरे पास में टू टू जा कितना हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा, तो फोर से फोर कैंसिल होगा, तो मेरे पास में ई वी अल्फा आया अपॉन में एम पी, ठीक है, अंडर रूट में आ जाएगा, और ये किसके बराबर है, वी के बराबर है। और सेम यहाँ पर मैं सॉल्व करूंगी समीकरण तीन और समीकरण चार से, तो मैं लिख देती हूँ यहाँ पर समीकरण तीन व चार से, और यहाँ सॉरी समीकरण एक और दो से यहाँ पर, और समीकरण तीन व चार से क्या हो जाएगा यहाँ पे one by two M P V का स्क्वायर इज इक्वल टू कितना हो जाएगा मेरे पास में ई वी, ठीक है, और वी स्क्वायर बराबर से क्या हो जाएगा two E V by M P, ठीक है। और ज़्यादा फिर इसको अगर मैं लिखूँ तो इसको अंडर रूट में मैं लिख सकती हूँ, इसको मैं लिख सकती हूँ वी बराबर इसे under root two E V by M P, ठीक है। ये दोनों का वेग है अभी निकला। अब इसके आगे मैं सॉल्व करती हूँ।
तो क्या हो जाएगा? देखिए, v निकल गया, हमें पता है कि जो प्लांक के समीकरण के अनुसार हमें पता है कि लैम्डा बराबर से क्या होता है, एच बाय पी होगा। यहाँ पे भी लैम्डा बराबर से क्या होता है हमारे पास में, एच बाय पी हो जाएगा। अब पी का मान कितना होता है, पी बराबर से होता है एम इंटू वी, और ये भी यहाँ पर भी एम पी बराबर से हो जाएगा एम इंटू वी. तो इसका तो एम वी के बराबर, इसका वेग जो आ, मास है वो पी के बराबर रहेगा, और जो इसका है पी बराबर से कितना हो जाएगा, फोर एम पी वी। ठीक है, समझ में आया, क्योंकि हमारा एम का मान क्या है वहाँ पर, अल्फा का मान है हमारे पास में फोर एम पी के बराबर। इसको जब मैं हल करूंगी तो क्या हो जाएगा मेरे पास में, समीकरण क्रमांक इसमें पुट कर दूंगी कहाँ पर, v का मान हम लोग को रखना है, हमें v का मान यहाँ पर रखना है। तो p बराबर से क्या हो जाएगा, फिर यहाँ पर p बराबर से हो जाएगा four into M P into V क्या है हमारे पास में, under root E V alpha upon में m इंटू पी, और यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, p बराबर इसे m into sorry M into जो p है वो और under root two E V by M P. अब देखिए इसके आगे मैं इसको हल हल करूंगी तो क्या हो जाएगा, इसके आगे मैं हल करूंगी तो इसके आगे हल करने पे आ जाएगा पी बराबर से ये मुझे मिल गया, और यहाँ पर भी पी का मान मिल गया। तो लैम्डा बराबर से क्या होता है, एच बाय पी होता है, तो मैं वैल्यू रख दूंगी तो लैम्डा बराबर से क्या हो जाएगा, H by four M P into E V alpha upon में एम पी, और ये हो जाएगा मेरे पास में लैम्डा बराबर से एच बटे M P two E V upon में एम पी। इसको मैं और आगे आ, मतलब आऊँ तो क्या हो जाएगा मेरे पास में, देखिए मेरे पास में एम पी को अगर मैं अंदर मल्टीप्लिकेशन कर दूँ तो मेरे पास में इसका फाइनल क्या आ जाएगा, लैम्डा बराबर से हो जाएगा मेरे पास में एच के बटे में एम पी मल्टीप्लाई कर दूंगी, और इसका अगर मैं फोर को अंदर डालूँ तो कितना जाएगा, रूट में two M P E V alpha, यही होगा। और यहाँ पर भी लैम्डा क्या हो जाएगा मेरे पास में, लैम्डा बराबर इसे एच बटे M P two E V P, ये मेरे पास में पी है, सॉरी, ठीक है, ये वेग नहीं है, ये क्या है मेरे पास में वोल्ट वोल्ट विभव है किसका, प्रोटॉन के लिए। अब देखिए दोस्तों, मुझे ये लैम्डा है मेरा किसके लिए है, ये लैम्डा मेरे पास में अल्फा के लिए है, और ये लैम्डा मेरे पास में किसके लिए है, ये प्रोटॉन के लिए। तो मैं इसको लिख सकती हूँ lambda alpha into under root two M P E V P equal to H, समीकरण क्रमांक कितना था वो मेरा, वो चार था, इसको मैंने दे दिया क्रमांक पाँच, उसको लिख सकती हूँ lambda P into under root two M P E V P equal to एच कितना हो जाएगा मेरे पास में समीकरण क्रमांक छः। अब दोनों को मैं इक्वेट कर देती हूँ तो क्या हो जाएगा मेरे पास में, क्योंकि ये तो एस तो क्या है ब्लैंक नहीं था ये कांस्टेंट है, ये कभी चेंज नहीं होगा। तो इसके अनुसार क्या हो जाएगा मेरे पास में? Lambda alpha into two M P E V P equal to lambda P under root two M P E V P. ठीक है, अगर मैं यहाँ से रूट वी पी और रूट सॉरी ये मेरे पास में अल्फ़ा है, सॉरी, अगर मैं रूट अल्फ़ा और रूट पी को अलग अलग कर लूँ तो अब क्या करूँगी, अगर मैं रूट वी वी अल्फ़ा और रूट वी पी को अलग अलग कर दूँ तो देखिए क्या हो जाएगा, वी अल्फ़ा और वी पी को मैं लिख सकती हूँ किस तरीके से, रूट वी अल्फ़ा और रूट वी पी से। ठीक है, अब क्या करूँगी इसको मैं, अब इसको लिख सकती हूँ मैं आगे lambda alpha under root two M P E under root V alpha, मैं इसको अलग अलग कर सकती हूँ। ठीक है, मैं इनको अलग अलग लिख सकती हूँ। तो अलग लिखने के पश्चात ये भी बराबर में चल रहा है तो ये हो जाएगा बराबर इसे lambda P under root two M P E root V P. उसको आगे और करूँ तो मुझे क्या करना है, वी अल्फ़ा के रिस्पेक्ट में वी पी का वैल्यू निकालना है। तो अंडर रूट क्या हो जाएगा फिर ये वी अल्फ़ा बटे वी पी बराबर से क्या हो जाएगा, लैम्डा पी अपॉन में लैम्डा अल्फ़ा, और ये हो जाएगा मेरे पास में टू से टू कैंसिल हो जाएगा, रूट टू से टू कैंसिल हो जाएगा, रूट एम पी से रूट एम पी भी कैंसिल हो जाएगा और इससे पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा। तो मेरे पास में जो इनका जो रेशियो आया है वो क्या आ जाएगा, वी अल्फ़ा अपॉन में V P equal to lambda P का स्क्वायर अपॉन में लैम्डा अल्फ़ा का स्क्वायर, अर्थात इन दोनों का अनुपात इनके तरंग दैर्ध्य के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है। ठीक है, तो यही हमारे पास में एक समा, समान दी-ब्रोगली तरंग दैर्ध्य हेतु अल्फ़ा कण एवं प्रोटॉन को त्वरित करने हेतु विद्युत विभव वी अल्फ़ा और वीपी का अनुपात था। ठीक है, अब यहाँ पे क्या कहा है कि तरंग दैर्घ्य इनकी कैसी है, एक समान है। ठीक है, मतलब लैम्डा का मान कैसा है इनका, आपस में बराबर है। तो lambda P equal to lambda alpha क्या हो जाएगा मेरे पास में, वी अल्फ़ा अपॉन, मतलब तो बराबर है आपस में, तो वी अल्फ़ा अपॉन में वी पी बराबर हो जाएगा वन इज टू वन. ठीक है, मतलब वन के वन इक्वल टू वन हो जाएगा। तो ये दोनों के विभव में क्या था, अनुपात था। तो ये एक अनुपात एक के, एक अनुपात एक में होता है इनका विभव। ठीक है, यही हमारे प्रश्न का उत्तर था कि समान दी-ब्रोगली तरंग दैर्ध्य के लिए एक अल्फ़ा कण और प्रोटॉन को त्वरित करने हेतु विद्युत विभव का जो अनुपात होगा वो कैसा होगा, समान ही होगा। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।